नमस्कार। प्रिय मित्रों, मेरा नाम है गंगाराम और आप देख रहे हैं ज्योतिष और समाधान। हमारे YouTube channel पर आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा ज्योतिष की दुनिया का एक ऐसा सूत्र जिसके बिना falitjyotish आधी अधूरी मानी जाती है। यदि ज्योतिष के 10 साल के अनुभव को तराजू के एक पलड़े में रख दें और इस सूत्र को तराजू के दूसरे पलड़े में, तो इस सूत्र का पलड़ा भारी रहने वाला है। किताब का नाम है फल दीपिका, पेज नंबर उनचास और श्लोक नंबर चार ग्रह बलाध्याय का। शास्त्रकार कहता है, वक्रम गतो रुचिर रश्मि समूह पूर्णो नीचारिभांस सहितो भवेत् सखेट। यदि किसी व्यक्ति की जन्म कुंडली में कोई ग्रह अपनी उच्च राशि में, मित्र की राशि में या अपनी राशि में है, कितनी भी शुभ स्थिति में है, लेकिन स्फुट रश्मियों वाला नहीं है, तो वह व्यक्ति को जीवन में कोई सहायता नहीं कर पाता। और यदि किसी व्यक्ति की जन्म कुंडली में कोई ग्रह नीच राशि में, शत्रु के घर में कितनी भी कमजोर स्थिति में है, यदि वह अच्छी रश्मियों से युक्त है तो वह व्यक्ति को जीवन में बहुत आगे तक ले जाता है। यहाँ पर ग्रह के स्फुट रश्मियों यानी कि अच्छी रश्मियों वाला होने पर सारा जोर दिया गया है। दोस्तों, इस श्लोक की पूरी व्याख्या मैं आपके सामने करूंगा, लेकिन इससे पहले मैं बात को आगे बढ़ाऊं, मैं आपको बता दूं, यदि आप ज्योतिष के द्वारा अपनी समस्त समस्याओं का समाधान चाहते हैं या बहुत अच्छी श्रेणी के गवर्नमेंट लैब सर्टिफाइड राशि रत्न खरीदना चाहते हैं, तो हमारे यहाँ से सभी प्रकार के रत्नों की अंगूठी बनाकर सिद्ध पूजा पाठ करके देश विदेश में प्रोवाइड कराई जाती है। तो चलिए दोस्तों, विषय को आगे बढ़ाते हैं। तो इस सूत्र के अनुसार जन्म कुंडली देखते समय सबसे पहले हमें दो बातें समझ लेनी चाहिए। ग्रह कितनी भी अच्छी स्थिति में हो, कितनी भी मजबूत स्थिति में हो, लेकिन उसकी अवस्था कमज़ोर होने पर वह ग्रह आपको जीवन में कोई सपोर्ट नहीं कर पाएगा। और यदि ग्रह अच्छी स्थिति में नहीं भी है लेकिन उसकी अवस्था अच्छी है, तो वह ग्रह आपको जीवन में बहुत आगे तक ले जाएगा। जिस प्रकार मनुष्य की आयु होती है, उसी प्रकार ग्रहों की भी आयु होती है। मनुष्य की आयु होती है सौ वर्ष और एक ग्रह की आयु होती है तीस डिग्री, थर्टी डिग्री। कोई भी ग्रह तीन डिग्री तक मृत अवस्था में रहता है, चार से दस डिग्री तक बाल्यावस्था में, दस से बीस तक युवा, बीस से सत्ताईस तक बूढ़ा और सत्ताईस के बाद फिर मृत अवस्था में आ जाता है। दोस्तों, कुल मिलाकर पाँच डिग्री से नीचे जो ग्रह होता है वह अपना फल देने में सक्षम नहीं होता और 25 डिग्री से 30 डिग्री तक का ग्रह भी आपको बहुत अच्छे रिजल्ट जीवन में नहीं दे पाएगा। ग्रह जितना युवा अवस्था के निकट होगा, 8 डिग्री से 22 या 23 डिग्री तक का ग्रह ही आपको जीवन में अच्छा फल प्रदान कर पाएगा। एक बात। दूसरी बात, आपका ग्रह अनस्त यानी कि उदय होना चाहिए, अस्त स्थिति में नहीं होना चाहिए। यहां पर दो बातें हैं। एक, ग्रह का जवान होना, युवावस्था के निकट होना, जवानी ढलती हुई हो या जवानी आती हुई हो, दोनों ही कंडीशन में आपको अच्छा फल देगा। ना तो अति बाल्यावस्था में अच्छा फल देगा और ना अति वृद्ध अवस्था में अच्छा फल आपको देगा। दूसरा, ग्रह ग्रह की दूरी सूर्य से ज्यादा होनी चाहिए। मान लिया आपकी जन्म कुंडली में मेष लगन है और पांचवें घर के स्वामी सूर्य अपनी उच्च राशि मेष राशि में बैठे हुए हैं, लगन में बैठे हुए हैं, तो यहां पर सूर्य को बहुत अच्छा फल करना चाहिए। लेकिन हमें केवल केंद्र में बैठने पर या अच्छी स्थिति में होने पर ही अच्छे फल का निश्चय नहीं करना चाहिए। हमें यह देखना होगा कि इस व्यक्ति को शिक्षा प्राप्त करने के लिए सूर्य की डिग्री का होना भी आवश्यक है। कुल मिलाकर के आपकी जन्म कुंडली में जिस भाव के स्वामी की डिग्रियां, अवस्था कमजोर होगी, उस भाव से संबंधित वस्तुओं का वह भाव जिन चीज़ों को भी रिप्रेजेंट करता है, उन सभी तथ्यों का आपको जीवन में नुकसान रहेगा। खास तौर पर जन्म कुंडली देखते समय लगन के स्वामी की डिग्री ज़रूर देखनी चाहिए। नवमेश और दशमेश यानी कि नौवें और दसवें घर के स्वामी की डिग्री आपको ज़रूर देखनी चाहिए। और जीवन में जिस ग्रह की भी डिग्री आपकी जन्म कुंडली में कमज़ोर हो, उस ग्रह का रत्न धारण करके, मंत्र जाप करके, दान पुण्य करके, अन्य तरीकों से आपको उस ग्रह को मजबूत बनाने का उपाय करना चाहिए, नहीं तो जीवन में कहीं ना कहीं वो कमी आपको लगी रहेगी। बहुत साधारण सा सूत्र है, मंत्रेश्वर की यह पुस्तक है और मैं कामना करता हूं कि आपको जानकारी बहुत अच्छी लगी होगी। दोस्तों, यदि आपको हमारी वीडियोस अच्छी लगती हैं तो वीडियो को लाइक किया करो, वीडियो को शेयर किया करो एंड सब्सक्राइब my channel. मिलते रहेंगे ऐसे ही छोटी छोटी पर बेहद शानदार जानकारियों के साथ भविष्य में भी, वो भी मुस्कुराते हुए ऐसे। तब तक के लिए नमस्कार।